हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर NALIN KUMAR SURI आज एक नए video में आपका स्वागत करता हूं। चलिए आज जानकारी शेयर करते हैं कि इस कोविड की जो महाबीमारी चारों तरफ फैली हुई है, इसमें बहुत सारे सिम्टम्स अलग-अलग व्यक्तियों में अलग-अलग रूप में आ रहे हैं। तो ऐसे ही एक लॉस ऑफ सेंस, ये जो, अ, स्मेल की है सेंस, ये भी बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिसमें उन्हें किसी भी प्रकार की कोई भी वो खुशबू महसूस नहीं कर पा रहे। तो देखिए अब इसी पे मैं चर्चा करता हूँ। जैसे आप देखिए बहुत सारे ऐसे रोग हैं जिन, अ, रोगी हैं इस COVID 19 के, जिनको ग्रस्त हुए हैं, जिन्हें इन्फेक्शन हुआ है। किसी को केवल बॉडी एक पेन हो-, होता है, उसी में ठीक हो जाते हैं। कुछ को फीवर हुआ फिर ठीक हो गए। किसी में गले में इन्फेक्शन होता है, गले में दर्द होता है, स्वेलिंग आती है, कफ होता है, उसके बाद ठीक हो जाते हैं। कुछ ऐसे हैं जिन्हें थोड़ा बहुत बलगम भी बनना शुरू होता है, उसके बाद ठीक हो जाते हैं। किसी को भूख नहीं लगती है, किसी को डायरिया हो जाता है, किसी के पेट में दर्द हो जाता है और फिर वो ठीक हो जाते हैं। इसी प्रकार से ये जो सेंस है, जो सूंघने की शक्ति है, ये भी ऐसे बहुत सारे मरीज देखे गए हैं जिनमें सूंघने की पावर जो है वो उनकी ख़त्म हो जाती है। अब तो Indian Council of Medical Research ने भी प्रूफ कर दिया है कि अगर आप किसी पेशेंट में ये देखते हैं जो आज तक बिल्कुल ठीक था, उसे कोई परेशानी नहीं थी, सूंघने की उसमें पूर्ण रूप से क्षमता थी, और अचानक उन्हें सूंघने की शक्ति अगर उनमें ख़त्म हो जाती है तो ये मान के चलें कि उन्हें COVID 19 का इन्फेक्शन पूर्ण रूप से तो नहीं कह सकते, लेकिन हो गया है। अब देखिए इसके साथ-साथ उनको क्या होता है कि उनको खाने में भी मज़ा नहीं आता, उन्हें खाने में टेस्ट भी नहीं आता। कारण क्या है कि सूंघने का और टेस्ट का आपस में बहुत अच्छी तालमेल होती है, उन्हें खाने का स्वाद बिल्कुल नहीं आता। जब उनकी ये सेंस जो ऑर्गन है, जो हमारा सूंघने की शक्ति है, वो उनकी कमज़ोर हो जाती है, कम हो जाती है। किसी किसी को तो बिल्कुल ही सूंघने की शक्ति खत्म हो जाती है, किसी में कम मात्रा में होती है, और किसी की तो फिर जब COVID 19 का इन्फेक्शन हो भी गया होता है, उस पूर्ण 14 दिन के अंदर भी या ठीक होने के जब COVID 19 का इन्फेक्शन ठीक भी हो गया, उनकी रिपोर्ट नेगेटिव भी आ गई, उसके बावजूद भी 2-3 महीने तक उन्हें जो सूंघने की शक्ति है वो कमज़ोर हो जाती है या उन्हें बिल्कुल भी सूंघना के की पावर उनके पास नहीं रहती। तो आप ये जानिए कि देखिए जब जो लोग सूंघ नहीं पाते उनके लिए कितनी बड़ी हैंडीकैप्ड हो जाती है, वो बहुत एक उनकी लाइफस्टाइल में एक बहुत बड़ा चेंज आ जाता है। तो इस प्रकार की ये घटना COVID 19 के पेशेंट्स में देखी जा रही है।
तो अब देखिए बात करते हैं, जैसे मैंने अभी कहा कि Indian Council of Medical Research ने तो ये 100% कह दिया है कि ये भी एक एटिपिकल सिम्टम है। इस केवल शुरुआत जो किसी पेशेंट की हो सकती है वो केवल उसे सूंघने की शक्ति शुरू में खत्म हो जाती है और बाकी सिम्टम्स तो बाद में ही आते हैं। कुछ लोग तो वैसे ही ठीक हो जाते हैं जिन्हें कोई भी सिम्टम नहीं डेवलप होता, केवल उन्हें सूंघने का पावर ही उन्हें खत्म हो जाती है और उसके बाद वो फिर धीरे-धीरे स्वतः ठीक हो जाते हैं। लेकिन उन लोगों को बहुत वॉचफुल रहना चाहिए जो ऑलरेडी किसी गंभीर बीमारी से ग्रस्त हैं और उनकी अगर स्मेल चली जाती है, जैसे वो रोगी, जैसे किसी को डायबिटीज़ है, किसी को ब्लड प्रेशर का रोग है, किसी को हार्ट की बीमारी है, किसी को दमे का रोग है, किसी की फेफड़ों की ऑलरेडी कोई बीमारी है और इसके अलावा किसी को किडनी का रोग है, कैंसर का रोग है, या उनकी इम्यूनिटी ऑलरेडी बहुत डाउन हो चुकी है, बार-बार वो बीमार होते हैं, किसी को ब्रेन स्ट्रोक पड़ चुका है, फालिस पड़ चुका है या कुछ ऐसी स्टेरॉइड्स की दवाइयाँ चल रही हैं, तो ऐसे पेशेंट्स को तो बहुत ज़्यादा वॉचफुल हो जाना चाहिए, उन्हें बहुत सतर्क हो जाना चाहिए कि उनकी सूंघने की शक्ति जा चुकी है, इसका मतलब उन्हें इन्फेक्शन हो गया। तो ऐसे व्यक्तियों को तुरंत अपने घर में आइसोलेट हो जाना चाहिए, औरों से मिलना मिलाना बिल्कुल बंद कर देना चाहिए और एक कमरे में उनको अपना 14 दिन तक कम से कम वहाँ पर रहना चाहिए। और जो लोग बिल्कुल स्वस्थ हैं और उनको भी अगर ये स्मेल चली जाती है और कोई सिम्टम डेवलप नहीं हो पाते, तब भी उन्हें कम से कम और लोगों से 14 दिन तक अपना बिल्कुल अलग रहें, जिससे कि ये बीमारी और लोगों को ना फैल सके। तो ये एक बहुत बड़ा लक्षण है। अब इसका मैं बताता हूँ कि इसकी आखिर मैकेनिज्म होती क्या है। देखिए, होता क्या है कि जो स्मेल होती है वो वायु में से आती है, उसमें छोटे-छोटे उस स्मेल के मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो जब नाक के ज़रिए जब हमारे ऊपर उन सेल्स पे पहुंचते हैं जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं, वहाँ पे न्यूरॉन्स होते हैं, वो मैसेज जो है वो ब्रेन में जाता है और उसके बाद हमें स्मेल का महसूस होता है। अब इसमें दो प्रकार की नर्व्स होती हैं, एक को olfactory नर्व कहते हैं, एक को ट्राइजेमिनल नर्व कहते हैं। जो olfactory नर्व है ये तो छोटे मोटी जो भी स्मेल होती है उसको ये आसानी से इनका स्टिमुलेशन इन्हें मिल जाता है। जैसे घर में आपने देखा होगा हनी है, शहद होता है घर में, उसकी स्मेल वो सूंघ लेते हैं, या और किसी प्रकार का ये सपोज ये, ये बटर है, बटर की स्मेल उन्हें महसूस हो जाएगी। हल्की फुल्की महसूस करने के लिए जो है वो olfactory के न्यूरॉन्स जो होते हैं, olfactory नर्व के जो न्यूरॉन्स होते हैं, उनसे वो स्मेल ग्रहण कर लेते हैं। और जो ज़्यादा पंजेंट स्मेल होती है, जैसे ब्लीचिंग पाउडर की स्मेल है या आपकी ये विनेगर की स्मेल है या ये प्याज की स्मेल है, वो स्मेल जो होती है वो ट्राइजेमिनल नर्व की वजह से हमारे ब्रेन में उसका मैसेज मिलता है।
तो इस केस में अगर आपको, अब देखिए कैसे हम डायग्नोस करेंगे कि ऐसे पेशेंट को स्मेल आ रही है या नहीं आ रही। वैसे तो डॉक्टरी लिहाज से तो अलग-अलग सिस्टम होते हैं, अलग-अलग चीज़ें रखी जाती हैं जिनसे पता लगता है, लेकिन आप अपने घर में भी इन चीज़ों से, मान लो घर का कोई भी आइटम है, उसमें जैसे प्याज है, ये अपना विनेगर है, हनी है, या और भी कोई दही है, या किसी प्रकार का भी कोई विक्स है, या कोई भी परफ्यूम है, उसे लगाकर आप चेक कर सकते हैं कि आपको स्मेल आ रही है या नहीं आ रही। ये आप दूसरे अपने घर के और सदस्य हैं उनसे कंपैरिजन कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखें, आपको बार-बार वो स्मेल नहीं सूंघनी है, क्योंकि दो तीन बार आप अगर आप सूंघेंगे तो क्या होगा, उसके बाद सूंघने की शक्ति खत्म हो जाती। जैसे आपने देखा होगा किसी पब्लिक टॉयलेट में आप जाते हैं, अंदर जाते ही आपको एक स्मेल आती है और उसके बाद पाँच सात मिनट के बाद आपको बिल्कुल स्मेल महसूस नहीं होती। उसका कारण क्या है कि वो जो नर्व एंडिंग्स हैं वो सेचुरेट हो चुकी होती हैं, थक चुकी होती हैं, वो फिर दोबारा मैसेज ब्रेन को नहीं दे पाती। इसलिए ही मैंने ये बात करी कि आप बार-बार ना सूंघें, एक दो बार सूंघ के ही आप निश्चिंत हो जाएं कि आपको स्मेल आ रही है या नहीं आ रही। अब बात करते हैं कि अब इसके बारे में हम इसका ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं और ऐसे लोग क्या करें। देखिए, सबसे पहले ये जानते हैं कि ये जो, जो स्मेल है, ये शुरू के इन्फेक्शन जब होता है पहले वीक में ही ये स्मेल उन व्यक्तियों को जिनको इन्फेक्शन हो गया है उनमें ये ख़त्म हो जाती। ये मान के चलें कि अगर आपको स्मेल नहीं आ रही तो ऑलरेडी एक हफ्ते के अंदर के बीच की ये घटना है, तीसरे चौथे दिन में जाकर ये स्मेल आनी बंद हो जाती है। और इसके साथ साथ फिर उसके बाद एक हफ्ता दस दिन आपको और बिल्कुल आइसोलेट रहना पड़ेगा और ये स्मेल जो है स्वतः अपने आप वापस आ जाती है। कुछ लोगों को तो कोविड के इन्फेक्शन के बीच में ही ये वापस आ जाती है और कुछ में ये फिर आगे भी दो तीन महीने तक उन्हें स्मेल महसूस नहीं होती। तो अब बात करते हैं कि होता क्या है कि बेसिकली ये जो वायरस है ये हमेशा लिविंग सेल में जाता है। तो जब वो सेल किसी भी वजह से कोई भी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन जो आपके शरीर में आया, किसी भी वजह से आया हो, चाहे सोशल डिस्टेंसिंग कम रखी हो, या आपने मास्क सही नहीं लगा रखा, या आपने हाथ अच्छी तरह नहीं धो सके, या कोई भी वजह रही होगी, तो अगर आपके शरीर में वो इन्फेक्शन आ गया तो ये जो वायरस है वो जो स्टिमुलेशन देने वाले एपिथेलियल सेल्स होते हैं, नर्व एंडिंग्स होती हैं, इनको ये डैमेज कर देता है। आप देखिए जैसे कॉमन कोल्ड में या फ्लू में स्मेल चली जाती है। आपने देखा होगा, मैंने इस पे एक अलग video बना रखा है, आप जाके सुनिएगा कि कॉमन कोल्ड में किस प्रकार से होता है। तो जैसे फ्लू में इस प्रकार की ये बातें होती हैं। एक LOSS OF SMELL पर मैंने ऑलरेडी एक video बना रखा है, लेकिन उसमें मैंने COVID 19 के ऊपर ज़्यादा चर्चा नहीं की हुई। इसमें केवल मैं आपको ये बता रहा हूँ कि COVID 19 में जो LOSS OF SMELL होती है, ये भी एक बहुत बड़ा सिम्टम होता है। आप वॉचफुल हो जाइए कि अगर आपको स्मेल नहीं आ रही तो आप अपने घर में औरों से बिल्कुल अलग हो जाइए, नहीं तो सारे घर में, सारे परिवार में ये इन्फेक्शन होने का डर रहता है। अब मैं बात करता हूं कि इसका ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए। देखिए, कभी भी दवाई, कोई भी दवाई बिना अपनी मर्जी से नहीं खानी चाहिए। ये मैं बार-बार कहता हूँ, बहुत लोग मेरे से पूछते हैं कि डॉक्टर साहब आप अपना ट्रीटमेंट नहीं बताते। देखिए, ट्रीटमेंट बताना इतना आसान नहीं होता। पेशेंट को पूरा पहले चेकअप किया जाता है, अगर जो बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसके अलावा फिर उनका इन्वेस्टिगेशन भी कराई जा सकती है। फिर हर एक की एज के मुताबिक उसमें क्या-क्या ऑलरेडी परेशानियां चल रही हैं, इन सब का ध्यान रखते हुए बड़े ध्यानपूर्वक एक जिम्मेवारी होती है डॉक्टर की, फिर वो ट्रीटमेंट लिखते हैं। ये इतना आसान नहीं है कि आपने बताया और दवाई लिख दी गई, इसके पीछे बहुत बड़ी स्टडी की होती है, तब जाके डॉक्टर उसके बारे में सही अच्छा जो आपके लिए बिल्कुल रामबाण का काम करे, इस प्रकार की दवाई फिर डॉक्टर दिया करते हैं। तो मैं ज़्यादा दवाइयों की चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपको यहाँ इतना बता देता हूँ कि अगर जिन जिन चीज़ों में ये दवाइयाँ मिलती हैं, नेचुरल सोर्सेज क्या हैं, उसकी मैं आपसे चर्चा कर सकता हूँ। कभी भी पहली बात, बिना डॉक्टर की इजाज़त के कोई भी नेज़ल ड्रॉप नाक में नहीं डालनी, कोई स्टीरॉयड ड्रॉप्स नहीं डालनी, कोई भी स्टीरॉयड की दवाई नहीं खानी। ये केवल डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना। आप केवल इतना ये कर सकते हैं कि आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाइए। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए जिनकी स्मेल जा चुकी है उन्हें क्या करना चाहिए, हाई प्रोटीन डाइट खाएं। दूध में है, इसके अलावा दालों में है, सोयाबीन में है। आप नॉन वेज खाते हैं तो चिकन में खा लीजिए, अंडा खा लीजिए, रेड मीट खा लीजिए, फिश खा लीजिए। ऐसे बहुत सारे पदार्थ हैं जिनसे आप प्रोटीन की कमी पूरी कर सकते हैं। फिर देखिए, जितने येलो कलर्ड फ्रूट्स हैं या जितने सिट्रस फ्रूट्स हैं, मतलब जो खट्टे फल हैं, उन सब का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खट्टे फल खूब खाइए, उनका जूस बना के पीजिए। जितने पीले फल होते हैं, जैसे पपीता है या आपका आम है, इस प्रकार के जो पीले रंग के फल हैं वो उनका इस्तेमाल कीजिए। हरी सब्जियों का आप खूब इस्तेमाल करिए, हरी सब्जियां खूब लीजिए, सलाद का इस्तेमाल खूब कीजिए। तो इनसे क्या होगा, कि आपके जो जो प्रॉब्लम आई है वो बहुत हद तक हल हो जाएगी। और मैं आपसे कुछ बातें मैं बताता हूँ कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आप इम्प्रूवमेंट पा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले ब्रोकली का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत सस्ता होता है। टमाटर और आलू, उनको आप इस्तेमाल कीजिए, सलाद के रूप में टमाटर खाइएगा। ईस्ट जो अपना दही होता है इसका इस्तेमाल कीजिए, गाजर का इस्तेमाल कर सकते हैं, या चुकंदर जो है उसका ज़्यादा इस्तेमाल शुरू कर दीजिए। और रेड मीट का जैसे मैंने आपसे चर्चा करी, आप रेड मीट का इस्तेमाल करें। इन सब का जूस बना के भी अगर आप रोज़ एक दो ग्लास पीते रहेंगे तो जो दवाइयाँ डॉक्टर लिखते हैं, अलग से बताते हैं, उसका हल इन सब में अंदर आपको मिल जाए। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे फ्लैक्स सीड्स होते हैं, इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, उन्हें भून के खाइए, उसका पाउडर बना के खा सकते हैं। चिया सीड्स होते हैं, आजकल बहुत पॉपुलर हो गए हैं, चिया सीड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अखरोट की जो गिरियां होती हैं इनको खाइए, इससे भी आपको बहुत इंप्रूवमेंट मिलाएगा। शेलफिश का इस्तेमाल कर सकते हैं, कैनोला ऑयल आता है उसमें सब्जी बना के सलाद के ऊपर डालकर खाइए। फिर इसके अलावा ब्रोकली और एवोकाडो, ये कुछ ऐसे आइटम हैं जिनका आप अच्छा इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा कि ये जो आगे की जो मैंने दवाइयाँ आपको नहीं बताई उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। ये मेडिसिन, इनके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, किस डोज में देना है, इनकी टॉक्सिसिटी भी हो जाती है। ये डॉक्टर का काम होता है कि वो मेडिसिन आपको किस प्रकार की दी जाए, कितनी डोज में दी जाए, कब कब दी जाए, तो ये तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि ये मेडिकली ही गलत हो जाएगा। लेकिन आप इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा कि जो आपकी स्मेल है ये वापस आ जाएगी। और धीरे-धीरे इसके अलावा अगर आप सन रेस में भी बैठेंगे, थोड़ी देर धूप में भी बैठे हैं रोज़ सुबह सुबह की धूप में भी, तो उससे भी आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और अपनी डाइट का ध्यान रखेंगे, अपनी सेहत का ध्यान रखेंगे, गरम-गरम पानी पीते रहेंगे, क्योंकि ये जो इन्फेक्शन हुआ है, ये नेज़ल जो LOSS OF SMELL है, ये आपके आगे एक्सटेंड भी कर सकती है, आपके गले में जाके भी इन्फेक्शन कर सकती है और फिर उसके और कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। ये एक वार्निंग साइन होता है शरीर का कि जिसका आप बहुत जल्दी शीघ्र शीघ्र ही यहीं पे इसे रोकथाम कर दीजिए। तो लगातार गर्म पानी पीते रहें, गरम-गरम खाना खाते रहें, गरारे करते रहिए, काढ़ा पीते रहिए, चाय का इस्तेमाल बहुत अच्छा माना जाता है इसमें। तो अगर ऐसा आप करेंगे तो लॉस ऑफ स्मेल्स की वजह से ये जो वार्निंग साइन आया है शुरू में, इससे आगे आप बच जाएंगे। और अगर हो भी गया है तो वो स्वतः जो मैंने डाइट शेड्यूल बताया है इसका अगर आप इस्तेमाल करेंगे वो धीरे-धीरे ठीक हो जाता है। जैसे कॉमन कोल्ड के सेंस जो, जो लॉस ऑफ सेंस होती है वो चली जाती है और आम तौर पे दो हफ्ते तीन हफ्ते में ये सेंस जो है वापस आ जाती है। इसका डरने की कोई बात नहीं है, लेकिन आपको प्रिकॉशन रखनी है कि आपको आइसोलेट होके रहना पड़ेगा, औरों के साथ मिलना मिलाना बंद करना पड़ेगा।
इसी के साथ ये video मैं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी करें, औरों के साथ शेयर भी करें और इसी के साथ मैं आपसे अलविदा चाहता हूँ। फिर मिलेंगे, किसी और टॉपिक पे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।